दो दोस्त, डैनी और दयाल जंगल से गुजर रहे थे एक बात कहूं दयाल, तुम मेरे सबसे अच्छे दोस्त हो, मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर दूँगा सच में डैनी? हाँ, सच में, मानो मेरी बात, जब तक मैं तुमारे साथ हूँ, तुम किसी चीज़ की चिंता मत करना, मेरे उपर पूरा भरोसर रखो थांक्यू डैनी, मैं जानता हूँ कि जब भी जरुरत पड़ेगे तुम मेरा साथ दोगे, मैं बहुत किसमत वाला हूँ जो तुम जैसा दोस्त मिला है हे, दोस्तों में ठैंक्स या सारी नहीं होता है, समझे मेरी बात हाँ, सॉरी दोस्त, मेरा मतलब तुमने सही कहा, हे, भगवान बालू, वह वह देने बालू आ गया है बताऊने अब हम क्या करें डैनी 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 मेरे लिए रुको ना, मैं पेड़ पर चड़ना नहीं जानता अरे ession घाव मुझे, अरे पाबा रे पाबा बालू डैनी सुनो मेरी बात, रुको ना, रुको डैनी, अब मैं क्या करूँ मुझे ऐसा छोड़ कि मच्छो डैनी !!! ये क्या कर रहे है इस तरह तो ये मारा जाएगा हुआ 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 है मैंने सांस रोक ली और मुर्दा होने का नाटक करने लगा गनी मत है ये भालो मुर्दा नहीं खाते है भालो ने कहा कि बुरे वक्त पर सही दोस्तों की पहचान ओती है इसलिए कभी भी ऐसे दोस्तों के साथ मत रहो जो वक्त में काम ना है समझ गए? सच्चा दोस्त वही है जो बुरे वक्त में भी अपने दोस्त का साथ नहीं छोड़ता स्च्चा जढ दोस्त का अवगा है